दोस्तों स्वागत है आपके अपने channel civil site visit job में। तो आज जो आपके लिए मैं जॉब लेके आया हूँ तो वो Apprentice Training रहने वाली है, मोस्टली स्टूडेंट्स के लिए रहेगी जो पास आउट हुए हैं सून। तो Telangana state board transport corporation में ये रहने वाली है, Apprentice Training रहेगी। और मैं बता दूँ Apprentice Training होती क्या है। देखो, एक साल की training आपकी गवर्नमेंट करवाती है, उसके साथ आपको सैलरी देती है और इसमें ना Exam आपका देखा जाता है, ना इंटरव्यू देखा जाता है, ना कोई फ़ी होती है, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होती है, मेरिट लिस्ट इसमें बनती है। तो इसकी डिटेलिंग मैं आपको कर देता हूँ क्या है क्या नहीं। तो इसके अप्लाई करने का थोड़ा दिक्कत आपको आएगा, वो मैं आपको गाइड कर दूंगा कि कैसे अप्लाई करना है, मेन चीज़ वही देखनी होती है आपको। तो इसकी अगर हम बात करें सबसे पहले आ, इसमें है क्या, तो हम देखते हैं कि 300 पोस्ट, 300 वैकेंसीज इसमें निकल के आ रही हैं, हर लोकेशन के लिए आपको रहेगी। तो ये आप सामने देख रहे हो, नंबर ऑफ वैकेंसीज 300 है। और अगर हम बात करें नेक्स्ट क्या है इसमें जो हमें हमारे हुआ है, तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो मांगी है बीटेक बी, बी, बी आपकी होनी चाहिए, या आपने डिप्लोमा किसी इंस्टीट्यूट से की है तो आप एलिजिबल हो जाते हो। तो ये चीज़ भी मेंशन है। तो प्रेफरेंस इन्होंने कहा है कि प्रेफरेंस हम ऑटोमोबाइल या मैकेनिकल वालों को देंगे, लेकिन अगर आप सिविल में हो, सिविल का ये चैनल है, सिविल में अगर आप हो तो आप अप्लाई कर सकते हो, कोई इशू इसमें नहीं है और आपको भी जॉब मिल सकती है। तो आपकी जो रहेगी, अगर हम बात करें तीन साल की ये training रहने वाली है। पहले मंथ आप, पहले ईयर आपको अठारह हज़ार, फिर बीस हज़ार, फिर बाईस हज़ार पर मंथ के हिसाब से आपको दिया जाने वाला है, जो ग्रेजुएट इंजीनियर रहेंगे। और जो डिप्लोमा में है उनकी अगर हम बात करें पहले सोलह हज़ार, सत्रह पाँच सौ और उन्नीस हज़ार। इस बार मैं तेलंगाना की सैलरी इस स्टाइफंड देख रहा हूँ, नहीं तो मोस्टली नौ हज़ार से दस हज़ार रुपये स्टाइफंड रहता है। स्टाइफंड काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने को इस समय मिल रहा है। तो इसको अप्लाई करने का जो प्रोसीजर रहता है एन ए टी एस के वेबसाइट पे रहता है। लेकिन हम बात करें तो इसमें आपको सबसे पहले सिलेक्शन प्रोसीजर देखना पड़ेगा। इस बार सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रखा हुआ है इन्होंने, तो इन्होंने कहा on the receipt of candidate list from N A T S shorts, जो भी मेरिट लिस्ट बनेगी वो आपके परसेंटेज बेस पे बनने वाली है। उसके बाद आप जो प्रेफरेंस, जैसे मैंने पहले कहा, प्रेफरेंस उन बच्चों को दी जाएगी, उसके बाद आपका भी नंबर आ सकता है। तो आपको फिलअप करना है क्योंकि इसमें कोई फीस नहीं है ना कुछ है। तो जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हो गए वो अपने फॉर्म के साथ वहाँ पे पहुँचना है। तो अगर ये बात कर लूँ मैं आपको, और थ्री ईयर का ये पीरियड रहने वाला है टोटल पीरियड। और इसका आपका जो रहता है स्टैम्प पेपर पे एग्रीमेंट लिया जाएगा कि आप बीच में छोड़ के ना चले जाओ, वो हंड्रेड रुपये का एग्रीमेंट भी फिर रहेगा। और अगर हम बात करते हैं इसमें रिजर्वेशंस लोकल कैंडिडेट्स के लिए भी है, इन्होंने रखी हुई है, तो ये पूरा क्लियर आउट कर लीजिए आपका क्या क्या इसमें रहेगा, ठीक है। तो मैं डिस्क्रिप्शन में इस इस चीज़ का लिंक भी डालता हूँ, तो वो भी देख लीजिए। और जो इनकी रिक्वायरमेंट्स हैं वो भी बेसिक मैंने आपको बता दी है, ये आ रही है। और आपकी जो ड्यूटीज़ रहने वाली है वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ड्यूटीज़ क्या रहेंगी वो आप देख सकते हो, garage supervisor, shift supervisor, maintenance activities, ये सब चीज़ का आपको नॉलेज सुपरवाइज करना है आपको, तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देता हूँ, एक बार पढ़ के अप्लाई कर लीजिए। अप्लाई करने के लिए आपको बेसिक फंडा करना है, कुछ नहीं करना है। मैं जो लिंक आपको दूंगा वो हमारी वेबसाइट का रहेगा, वहाँ आप पहुँचोगे CIVIL SITE VISIT, यहाँ पहुँच के यहाँ पे वेबसाइट का मैंने दिया हुआ है, नोटिफिकेशन है, और अप्लाई पे आपको क्लिक कर लेना। अप्लाई पे जैसे क्लिक करोगे एन आई टी के वेबसाइट पे पहुँच जाओगे। यहाँ जाके आपको रजिस्ट्रेशन करनी रहेगी, ठीक है। रजिस्ट्रेशन इसके लिए करनी रहेगी। रजिस्ट्रेशन जब कर लोगे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर बनता है, उसके बाद आप अप्लाई कर सकते हो। एनरोल पे क्लिक कर, कर लेना, यहाँ रजिस्टर कर लेना, उसके बाद आपको प्रोसीजर आगे मिलता जाएगा। तो इसको कोई दिक्कत आपको तो नहीं आने वाली वैसे, अगर दिक्कत आती है तो आप comment करिए और मैं आपको पूरा प्रोसीजर भी बता दूंगा। Thank you guys.